Hi friends, welcome to Target JSSC. तो यहाँ पर हम लोग बात करेंगे झारखंड के 100 महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके झारखंड के उत्पाद सिपाही और विशेष शाखा सिपाही में महत्वपूर्ण रहेगा। इससे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो पूरा वीडियो आप जरूर देखिएगा, बिना स्किप के देखिएगा, ताकि यहाँ पर आप सारे क्वेश्चन को देख सकें, समझ सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सीरीज। उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और फिर बेल आइकन पे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसानी से प्राप्त होता रहे। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो पहला प्रश्न है, जमशेदपुर किस नदी तट पर स्थित है? बताइए, जमशेदपुर किस नदी के तट पर है? तो आपको याद रखना है स्वर्ण रेखा और खरकई के संगम, है ना। स्वर्ण रेखा और खरकई के संगम पर जमशेदपुर शहर स्थित है। चलिए सेकेंड क्वेश्चन देखिए, यहाँ गोड्डा जिला कब अस्तित्व में आया? कब आया? 25 मई उन्नीस सौ तिरासी। कब? 25 मई उन्नीस सौ तिरासी। ये आपको याद रखना है, काफी जरूरी क्वेश्चन है ये। देखिए एसआई में पूछा गया था पिछले वर्ष, है ना, जब 2017 का एग्जाम हुआ था तब इसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तीसरा नंबर देख सकते हैं क्वेश्चन, झारखंड के किस मंदिर में सावन का प्रसिद्ध मेला मनाया जाता है? देखिए सावन का प्रसिद्ध मेला तो कहाँ पर लगता है? आप सभी जानते हैं, बोल बम वाले, है ना। ये जो है आपका बैद्यनाथ मंदिर में, कहाँ? बैद्यनाथ मंदिर देवघर में। चलिए अगला जो क्वेश्चन है 4 नंबर देखिए, कौन सा रबी फसल झारखंड में उगाई जाती है? तो चना जो है आपके झारखंड में रबी फसल के तौर पर उगाई जाती है। देखिए ये जो है एक वन लाइनर क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन जो है वन लाइनर हैं, इसीलिए बहुत ही कम समय में आप सारे क्वेश्चन को देख सकेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पांचवा जो हमारा, अर्जुन मुंडा ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कितनी बार सेवा की है? तो 3 बार, टोटल जो है 3 बार सेवा की है। आपको बताना है कब कब किया है, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए अगला जो क्वेश्चन है 6 नंबर, 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड में कितने शहर हैं? तो कितना है शहर? 2011 का जब जनगणना हुआ था तो उसके अनुसार से आपको बताना है, तो 152 शहर हैं। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, आबादी के मामले में झारखंड का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो आबादी के मामले में देखिए, अगर घनत्व के बारे में बोला जाएगा तो आपको यहाँ पर धनबाद है, क्या है? धनबाद है, लेकिन जनसंख्या यहाँ पूछा गया है, आबादी, तो जमशेदपुर आपका सही उत्तर होगा। चलिए अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, वह जनजाति किसकी ओल चिकी स्क्रिप्ट के नाम वाली अपनी स्क्रिप्ट है? देखिए ओल चिकी किसकी स्क्रिप्ट है? तो संथाल का है, है ना, संथाली भाषा की है। चलिए अगला क्वेश्चन नाइन नंबर देखिए, झारखंड का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो पहाड़ी है। कौन सा? पारसनाथ पहाड़ी सबसे ऊंचा है। बात करें अगर इसकी ऊंचाई मीटर में, चलिए मीटर में बताना आपको यहाँ पर इसका ऊंचाई कितना है, तेरह सौ पैंसठ। कितना? तेरह सौ पैंसठ। और फीट में आपको याद रखना है कितना, चार हजार चार सौ नब्बे फीट। चलिए अगला क्वेश्चन जो है दस नंबर देखिए, चतरा जिला उग्रवादियों की हिंसा के एक बहुत गंभीर दौर से गुजर रहा है, इसमें किस प्रतिनिधि नक्सली संगठन के द्वारा किया जा रहा है? तो ये जो है एमसीसी संगठन, एमसीसी एमसीसी संगठन के द्वारा ये जो है हिंसा फैलाई जा रही है आपके चतरा जिला में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख सकते हैं, बोकारो स्टील प्लांट किस वर्ष में स्थापित किया गया था? कब? उन्नीस सौ चौसठ में। कब? उन्नीस सौ चौसठ में स्थापित किया गया था, लेकिन कुछ साल के बाद ही यह उत्पादन शुरू किया था। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देख सकते हैं स्क्रीन पर, दो हज़ार में झारखंड के निर्माण के बाद से छह मुख्यमंत्री में से झारखंड मुक्ति मोर्चा के, है ना, देखिए जे एम एम के, है ना, कितने थे? देखिए जे एम के कितने लोग यहाँ पर झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में सेवा किए हैं? तो टोटल दो लोग। कौन कौन बताइए? आपका एक शिबू सोरेन है और एक कौन सा है? तो हेमंत सोरेन है। यहाँ क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, बैद्यनाथ मंदिर झारखंड के किस शहर में स्थित है? तो देवघर में। कहाँ पर? देवघर में। क्वेश्चन नंबर चौदह देख सकते हैं, हुंडरू जलप्रपात कौन सी नदी गिरती है? देखिए हुंडरू जलप्रपात जो है ये कौन सी नदी पर है? तो ये स्वर्ण रेखा नदी। कहाँ पर है ये? रांची से 40 किलोमीटर है ना, रांची से मात्र 40 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है पंद्रह नंबर देखिए, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने जेपी आंदोलनकारियों को पेंशन देने की घोषणा की है? तो झारखंड, झारखंड राज्य ने जेपी आंदोलनकारियों को पेंशन देने की घोषणा की है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख सकते हैं स्क्रीन पर, जमशेदपुर में पहली आयरन एंड स्टील उद्योग कब स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ सात में। उन्नीस सौ सात में ये लगाया गया था, लेकिन उन्नीस सौ ग्यारह के आसपास, है ना, उन्नीस सौ ग्यारह के आसपास ये जो है उत्पादन शुरू किया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, झारखंड में पहली बार राष्ट्रपति शासन किस वर्ष लागू हुआ था? देखिए 2009 में, है ना, 2009 में, 2010 में और 2013 में, तीन बार अभी तक जो है झारखंड में राष्ट्रपति शासन लागू हो चुका है। क्वेश्चन नंबर 18 देख सकते हैं, राजनीतिक दलों में से कौन सा दल जो कभी झारखंड राज्य में सत्ता में नहीं आया? तो कांग्रेस कभी भी झारखंड में अपना सरकार नहीं बनाया, ना ही कोई कांग्रेसी झारखंड का सीएम बना अभी तक। क्वेश्चन नंबर 19 देख सकते हैं, बोकारो में प्रसिद्ध व्यक्ति कौन है? तो लुरुबुरु, है ना, लुरुबुरु जो है आपके बोकारो डिस्ट्रिक्ट से काफी फेमस व्यक्ति हैं, प्रसिद्ध व्यक्ति हैं। अगला जो क्वेश्चन है 20 नंबर देखिए, दलमा वन्य जीव अभ्यारण्य किस वर्ष उद्घाटन हुआ था? 1975 में। कब? 1975 में। कहाँ पर है ये बताइए आप। चलिए अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, किस वर्ष में चतरा एक अलग जिला बना दिया गया? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में। कब? उन्नीस सौ इक्यानवे में। क्वेश्चन नंबर 21 यहाँ देख सकते हैं, हुंडरू रांची से कितनी दूर है रास्ते से? तो ये 45 किलोमीटर। कितना है? 45 किलोमीटर। मैंने आपको पहले कितना बता दिया? 40 किलोमीटर। तो यही आपको याद रखना है, कितना? 45 किलोमीटर। चलिए अगला जो है यहाँ पर देखिए 22 नंबर क्वेश्चन जो है, झारखंड में कौन सी जगह है जिसे छोटा नागपुर की रानी भी कहा जाता है? छोटा नागपुर की रानी किसे कहा जाता है? तो नेतरहाट, नेतरहाट को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, झारखंड उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो विनोद कुमार, है ना, जस्टिस विनोद कुमार गुप्ता। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देख सकते हैं 24 नंबर देखिए यहाँ पर, झारखंड राज्य जेपी आंदोलनकारियों को पेंशन देने वाला भारत का कौन से नंबर का राज्य बना है? तो दूसरा, दूसरा राज्य बना है। और यहाँ पर ताना भगत आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ? तो 1914 में चालू हुआ है। क्वेश्चन नंबर 25 देख सकते हैं, क्रोमाइट और मैग्नीज अयस्क झारखंड के किस जिले में पाया जाता है? तो पश्चिमी सिंहभूम में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देख सकते हैं ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में क्या देखिए, घाटशिला औद्योगिक क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये जो घाटशिला आपका कॉपर उद्योग के लिए, कॉपर उद्योग के लिए ये जो है काफी फेमस है। क्वेश्चन नंबर 27 देख सकते हैं, 15 नवंबर 2000 को झारखंड राज्य का गठन हुआ था और इस दिन झारखंड के किस व्यक्ति का जन्मदिन भी है? तो यहाँ पर जानते हैं 15 नवंबर को, है ना, बिरसा मुंडा जयंती प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। तो इन्हीं के जन्म दिवस पर ही झारखंड का दिवस स्थापना दिवस भी मनाया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 देख सकते हैं, झारखंड राज्य में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? 2009 में। अगला जो क्वेश्चन यहाँ देखिए, टिस्को को किन खानों से लौह अयस्क की आपूर्ति होती है? तो ये जो है आपका नोवा मुंडी, क्या नाम रखना है? नोवा मुंडी। यहाँ नौ मुंडी लिखा है, आपको क्या याद रखना है? नोवा मुंडी। चलिए क्वेश्चन नंबर 30 यहाँ देख सकते हैं, एकीकृत जनजाति एकीकृत जनजातीय विकास परियोजना कहलाता है, क्या कहलाता है? मेसो प्रोजेक्ट कहलाता है। क्या कहलाता है? Meso project. क्वेश्चन number thirty one देख सकते हैं क्या है, देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में पलामू में अंग्रेजों के विरुद्ध किस कबीलाई ने विरोध किया था? किसने किया था? देखिए भोक्ता, भोक्ता कबीलाई ने विरोध किया था अंग्रेजों का सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारी में। झारखंड का कौन सा जिला अनुसूचित जातियों के लिए सबसे ज्यादा है? तो पलामू में जो है सबसे अधिक जो है अनुसूचित जाति की संख्या है। अगला जो है यहाँ पर देख सकते हैं प्रसिद्ध ग्रांड ट्रंक रोड झारखंड के किस जिले से गुजरती है? तो ये जो आपका गिरिडीह जिले से है ना, गिरिडीह जिला बगोदर, बगोदर जानते हैं तो बगोदर वाले एरिया से गुजरता है, बगोदर से डुमरी होते हुए ये आगे चला जाता है जामताड़ा की ओर। यहाँ पर देखिए चतरा जिला का भौगोलिक क्षेत्र क्या है? तो क्या है भौगोलिक क्षेत्र इसका चतरा जिला का? तीन हजार सात सौ छः वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन, कौन झारखंड का सबसे लंबे समय तक, कौन जो है झारखंड का सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहा? तो अर्जुन मुंडा। कौन से पार्टी से थे तब? ये बीजेपी से, बीजेपी पार्टी से थे ये, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं छत्तीस नंबर, झारखंड में विज्ञान शहर कहाँ स्थापित किया जा रहा है? रांची में। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार झारखंड की आबादी, ग्रामीण आबादी पूछा गया कितना है? देखिए क्या है यहाँ पर देख सकते हैं, क्या है देख सकते हैं यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देख सकते हैं थर्टी एट क्या है, थर्टी एट क्या है? पूर्व में तिलका मांझी विश्वविद्यालय का हिस्सा क्या था? देखिए हिस्सा क्या था, पूर्व तिलका मांझी विश्वविद्यालय का हिस्सा क्या था? तो सिद्धू कान्हू, सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय। क्या था? सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, सॉरी यहाँ पर मैं बताने शायद भूल गया है ना, पच्चीस लाख कितना, पच्चीस लाख है ना, पच्चीस लाख पचपन हजार तिहत्तर, तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर उनचालीस, उनचालीस क्या देखिए, उन्नीस सौ इक्यानवे में बोकारो की स्थापना धनबाद जिले के कितने ब्लॉक से की गई? तो दो, कितना दो ब्लॉक जो है आपका धनबाद का लिया गया और गिरिडीह का भी कुछ शायद तीन ब्लॉक लिया गया था। चलिए अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, झारखंड में कौन सा संरक्षित स्थान सबसे बड़ा है? तो पलामू, सबसे बड़ा जो संरक्षित स्थान है सो आपका पलामू है। अगला जो क्वेश्चन है फोर्टी वन देख सकते हैं, झारखंड के किस वर्ष में रेलगाड़ी से जोड़ा गया था? देखिए झारखंड को किस वर्ष सबसे पहले रेलगाड़ी से जोड़ा गया था? तो अठारह सौ साठ और बासठ के आसपास यहाँ पर झारखंड में रेल की सुविधा उपलब्ध की गई थी। क्वेश्चन नंबर बयालीस देख सकते हैं, झारखंड में सर्व शिक्षा अभियान किसके द्वारा लगाया, देखिए लागू किया जा रहा है सर्व शिक्षा अभियान किसके द्वारा? तो झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा। किसके द्वारा? झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा।
अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए, झारखंड के किस जिले में बिरसा मुंडा स्टेडियम स्थित है? ये आपका रांची में स्थित है। देखिए यहाँ पर जे एस सी ए नाम का भी एक स्टेडियम है जहाँ पर क्रिकेट खेले जाते हैं। तो ये सारी चीज़ आपको याद रखना है। देखिए झारखंड के किस जिले में गोड्डा जिला तैयार किया गया? देखिए झारखंड के कौन से जिले से गोड्डा जिला तैयार किया गया है? तो संथाल परगना से। दुमका उप प्रभाग के तहत कितने ब्लॉक होंगे? तो दस। झारखंड में किस नदी पर तिलैया जल विद्युत परियोजना स्थापित है? तो बराकर, बराकर नदी पर ही आपका तिलैया जल विद्युत परियोजना स्थापित है। वीडियो पसंद आ रहा तो वीडियो को जरूर लाइक करें और वीडियो को जो भी ग्रुप हो आपके पास उनमें शेयर कर दें। चलिए क्वेश्चन नंबर 47 देखिए यहाँ पर कौन सा है, कौन सा प्रमुख बीज झारखंड में उगाया जाता है? तो सरसों। सरसों का जो बीज जो है खेती झारखंड में विशेष रूप विशेष रूप से की जाती है। क्वेश्चन नंबर 48 है, देखिए झारखंड में दूसरी बार राष्ट्रपति शासन किस वर्ष लागू हुआ था? तो 2010 में। कब? 2010 में। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था। देखिए आगे जो क्वेश्चन है, स्वर्ण रेखा नदी किस दिशा से किस दिशा की ओर बहती है? तो ये पश्चिम से दक्षिण पूर्व दिशा की ओर बहती है स्वर्ण रेखा नदी। क्वेश्चन नंबर 50 से देखिए, हाफ सेंचुरी क्वेश्चन हो चुका है आपका यहाँ पर। धनबाद एक अलग जिले के तौर पर कब बना? तो उन्नीस सौ छप्पन में। चलिए वीडियो को लाइक करना है और सब्सक्राइब भी करना है चैनल। सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब करें सबसे पहले। अगला जो क्वेश्चन यहाँ देखिए, संथाल के संथाल के संस्थापक पिता कौन है? तो लुरु बुरु। और ये किस डिस्ट्रिक्ट से प्रसिद्ध व्यक्ति हैं? तो आपको याद रखना बोकारो डिस्ट्रिक्ट से। किससे? बोकारो डिस्ट्रिक्ट से। क्वेश्चन नंबर बावन देखिए, दलमा वन्य जीव अभ्यारण्य कितना क्षेत्र में फैला हुआ है? तो ये आपका इक्कीस पॉइंट एक नौ पाँच वर्ग किलोमीटर में फैला है। झारखंड राज्य में किस स्थान पर सूर्य मंदिर स्थित है? आपका बुंडू। बुंडू कहाँ पर है? रांची में। कहाँ पर है? रांची में है ये, है ना। चलिए अगला जो है देखिए, आदित्यपुर औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण जमशेदपुर का क्षेत्र किस क्षेत्र तक सीमित है? तो ये आपका कोल्हान कमिश्नर तक, कोल्हान कमिश्नर तक ये फैला हुआ है। देखिए अगला क्वेश्चन 55, कौन सी झारखंड में एक गर्म फसल नहीं है? तो सरसों जो है एक गर्म फसल नहीं है, यह आपके सर्दियों में उगाया जाने वाला फसल है। चलिए क्वेश्चन नंबर 56 देख सकते हैं, कोडरमा हजारीबाग औद्योगिक क्षेत्र किस खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये जो है आपका अबरक के लिए। किसके लिए? अबरक के लिए जो है कोडरमा, हजारीबाग और गिरिडीह भी है ना, अबरक के लिए काफ़ी फेमस है।
अगला क्वेश्चन देखिए, झारखंड के वर्तमान राजभवन का निर्माण किस वर्ष हुआ है? तो आपका मार्च 1931 में। चलिए एक क्वेश्चन यहाँ से और आपको मैं दे रहा हूँ। यहाँ एक जो है किसके तर्ज पर झारखंड के राजभवन का निर्माण किया गया है? यहाँ पर देख सकते हैं अगला क्वेश्चन, झारखंड में कितनी विधानसभा की सीटें हैं? तो बेरासी। कितनी? बेरासी हैं। एक जो होती है यहाँ पर एंग्लो इंडियन को नियुक्त किया जाता है। और देखिए कौन से धर्म के लोग तीर्थयात्रियों के रूप में यहाँ देखिए पारसनाथ पहाड़ी पर जाते हैं? तो जैन धर्म। जैन धर्म के लिए यहाँ पर काफ़ी फेमस जगह है तीर्थ का। साठ नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, मुंडा श्मशान में क्या रखते हैं? तो उनके पूर्वजों की अस्थियाँ। क्या रखते हैं उसमें? अपने पूर्वज जो होते हैं उनकी अस्थियाँ रखते हैं ये। सत्तर नंबर क्वेश्चन आ चुका है, देखिए पलामू में कौन सी तेल भी अधिकतम मात्रा में उत्पादित होती है? तो ये आपका तिल यहाँ पर सबसे अधिक पलामू में उत्पादित होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र में लोकगीत का ज्ञान संगीत क्या है? किसका? देखिए डोमकोट, झूमर, दंधरा है ना, और विवाह अग्नि। क्या है? विवाह अग्नि। इस जे ये जो है आपके क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन देख सकते हैं आप स्क्रीन पर, झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र में लोकगीत का क्या संगीत क्या है? तो ये आपका जो है डोमकोट, झूमर, दंधरा तथा विवाह अग्नि है। चलिए क्वेश्चन नंबर बहत्तर देख सकते हैं, झारखंड के कितने केंद्रीय विद्यालय हैं? तो झारखंड में कितने हैं? एक ही है, जो कि आपका कहाँ पर है? रांची में स्थित है, जिसको सी यू जे भी कहते हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटी रांची भी कहते हैं, है ना। चलिए यहाँ जो देख सकते हैं सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन, उस स्टेडियम का नाम बताएं जो house of Jharkhand cricket team के नाम से जाना जाता है। तो उस क्रिकेट स्टेडियम का नाम क्या है? J S C international stadium परिसर। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर देख सकते हैं, झारखंड में गोड्डा जिला कहाँ स्थापित है? तो झारखंड राज्य के उत्तर पूर्व में है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है, किस साल पूर्वी सिंहभूम जिला का गठन किया गया था? तो अट्ठारह जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स देख सकते हैं यहाँ पर छिहत्तर, बोकारो जिले में जमीन की औसत ऊंचाई क्या है? तो समुद्र तल से ये जो है दो सौ दस मीटर की ऊंचाई पर है। अगला क्वेश्चन सेवेंटी एट देख सकते हैं, किसे वर्ष दो हज़ार में झारखंड के पहले राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था? तो श्री प्रभात कुमार को राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन देखिए क्या यहाँ झारखंड में राजमहल पहाड़ियों के निवासी के रूप में कौन सी जनजाति है? तो सोहरिया पहाड़िया। क्वेश्चन नंबर अस्सी है हमारा, दो हज़ार बारह में झारखंड रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो मुकुंद नायक। किस लिए? मुकुंद नायक को किस क्षेत्र के लिए यहाँ पर झारखंड रत्न पुरस्कार दिया गया है, ये आपको बताना है।
यहाँ देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड की कुल जनसंख्या क्या थी? तो बत्तीस, क्या थी? बत्तीस, तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार। कितना? तीन करोड़ तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए 83 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड के साक्षरता दर प्रतिशत पूछा है तो 66.4 प्रतिशत साक्षरता दर है झारखंड का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 84 देखिए, हंट के लिए तैयारी करने का कार्य किस नृत्य रूप में दर्शाया गया? तो हुंटा, हुंटा है ना, हुंटा नृत्य में दर्शाया गया। अच्छा, झारखंड का दो प्रमुख नृत्य क्या है? छऊ और पाइका है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, सिमडेगा जिला गुमला से कब अलग हुआ? तो 30 अप्रैल 2001 को अलग हुआ है। क्वेश्चन नंबर 86 है, एक स्वतंत्र जिला गढ़वा के रूप में पलामू जिले के कितने ब्लॉक अलग कर किए गए थे? तो ये जिसे इसमें जो है आठ ब्लॉक, आठ ब्लॉक जो है आपका गढ़वा के रूप में पलामू जिले से अलग किए गए हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 87 देख सकते हैं, चतरा जिला किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? तो ये निन्यानवे और सौ कितना एन एच नाइन्टी नाइन और हंड्रेड पर स्थित है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देख सकते हैं 88, कौन सा झारखंड का प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र सरकार द्वारा वर्गीकृत नहीं है? तो ये आपका जमशेदपुर औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण जो है आपका यहाँ, जो कि जिसको शॉर्ट में भी बोला जाता है जे आई ए डी ए, क्या बोला जाता है? जे आई ए डी ए बोला जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड विधानसभा में चुनाव में 2000 में गठन के समय कितनी बार चुनाव है? तो चार बार विधानसभा अभी चुनाव हो चुका है हमारे झारखंड में गठन के बाद। सन 2000 में निर्माण के बाद से कितने लोगों ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में सेवा की है? तो छः लोगों ने, टोटल छः लोगों ने सेवा की है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, 2000 ईस्वी में राज्य बनने के बाद झारखंड के छः मुख्यमंत्री में से कितने जो है बीजेपी के थे? तो कौन थे? तीन थे टोटल जो है तीन। पहला कौन थे आपका? अर्जुन मुंडा है, बाबूलाल मरंडी है और अभी जो है वर्तमान में कौन है आपके? रघुबर दास हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 92 है, 2000 ईस्वी में झारखंड के निर्माण के बाद छह मुख्यमंत्रियों में से झारखंड मुक्ति मोर्चा के कितने हैं? तो दो, कौन? शिबू सोरेन और हेमंत सोरेन दोनों। क्वेश्चन नंबर 93 क्या है, झारखंड के छह मुख्यमंत्री में से कितने निर्दलीय उम्मीदवार थे? तो एक, एक कौन है? मधु कोड़ा। कौन है? मधु कोड़ा। चलिए अगला जो है, झारखंड मुक्ति मोर्चा से झारखंड के मुख्यमंत्री कौन बन चुके हैं? तो शिबू सोरेन और हेमंत सोरेन, दोनों का नाम हम जैसे कि आपको पहले भी बता चुके हैं। झारखंड के पहले गैर भाजपा मुख्यमंत्री कौन थे? तो शिबू सोरेन पहले ऐसे मुख्यमंत्री थे जो कि बीजेपी से नहीं थे, जेएमएम पार्टी से थे, है ना, झारखंड मुक्ति मोर्चा से थे।
अगला क्वेश्चन है, मधु कोड़ा ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कितनी बार सेवा की है? तो एक बार की है। अभी इनकी पत्नी जिनका नाम है गीता कोड़ा, क्या नाम है? गीता कोड़ा, जो कि वर्तमान में कांग्रेस में शामिल हैं और इस बार 2019 लोकसभा चुनाव में है ना सार से विजयी हुए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, झारखंड का पहला मुख्यमंत्री किसे नियुक्त किया गया था? तो बाबूलाल मरंडी को। झारखंड के पहले मुख्यमंत्री कौन से राजनीतिक दल के थे? तो भारतीय जनता पार्टी के थे। क्वेश्चन नंबर 99 है, देख सकते हैं यहाँ पर, झारखंड के पहले मुख्यमंत्री बाबूलाल मरंडी राज्य के किस निर्वाचन क्षेत्र से आते हैं? तो रामगढ़। बाबूलाल मरंडी किस निर्वाचन क्षेत्र से आते हैं? तो आपके रामगढ़ से आते हैं ना। लेकिन अबर जो हुआ था लोकसभा चुनाव, ये अभी कोडरमा से खड़े हुए थे। बाबूलाल मरंडी किस अवधि से किस अवधि तक झारखंड के मुख्यमंत्री का कार्यभार संभाला? तो 15 नवंबर 2000 से लेकर के 17 मई 2003 तक। कितना? 17 मई 2003 तक स्थापना के बाद से। तो ये सारे क्वेश्चन आपके लिए इम्पोर्टेंट थे। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें, साथ ही साथ दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। संपूर्ण वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।